तो कैसे हैं आप लोग? आपका दोस्त लेके आ चुका है फिर से एक नई जॉब की नोटिफिकेशन। जी हाँ, जीडीसी जेई 2023 की जो है वो सिलेबस जारी कर दिया है। जी हाँ, ये जीडीसी है क्या, तो यही RRB JE की जो है वो सिलेबस जारी करती है, जिन्होंने हाल ही में जो है वो सिलेबस जारी कर चुकी है। और इसमें आज हम देखने वाले हैं इसके सेक्शन के बारे में, कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा RRB JE में, कितने मार्क्स का पूछा जाएगा, टाइम ड्यूरेशन क्या मिलेगा, सारा कुछ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि आपके एक सब्सक्राइबर से हमारा मोटिवेशन हाई होता है आपके लिए इसी तरह की जॉब नोटिफिकेशन लाने के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि सेक्शन क्या होने वाली है। तो इसमें पार्ट ए और पार्ट बी की सेक्शन होने वाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे जेई के सिलेबस के बारे में। जी हाँ, कि जेई का सिलेबस 2023 का जो है वो क्या रहने वाला है। तो इसमें जो अगर सेक्शन की बात करें तो जेई में आपका जर्नल अवेयरनेस पूछा जाएगा, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री पूछा जाएगा, basic of computer and application पूछा जाएगा। साथ ही अगर बात करें तो basic of environment and pollution control और टेक्निकल एबिलिटीज़ भी जो है इसमें पूछी जाएगी। टोटल क्वेश्चन की बात करें तो डेढ़ सौ रहेगा, मार्क्स डेढ़ सौ रहेगा। कौन सा जो है सेक्शन कितने मार्क्स का रहेगा और कितने नंबर का, तो चलिए मैं आपको बता दूं कि हर एक क्वेश्चन के लिए हर एक एक नंबर मिलेगा। जी हाँ, जनरल अवेयरनेस जो है वो पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे, इसमें जो है वो आपको पंद्रह मार्क्स का जो है वो क्वेश्चन पूछा जाएगा। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री की बात करें तो ये भी पंद्रह मार्क्स का रहेगा और पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे। बेसिक कंप्यूटर की बात करें तो दस क्वेश्चन रहेगी इसमें। वहीं अगर बात करें बेसिक इन्वायरमेंट की तो दस क्वेश्चन रहेगी इसमें, और सबसे अधिक रहेगी टेक्निकल एबिलिटीज़ की। जी हाँ, जो कि हंड्रेड क्वेश्चन इसमें रहेंगे। बात करते हैं कि टेक्निकल एबिलिटीज़ में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन क्यों पूछा जाएगा, तो सरकार जो है वो आपको बात करें पे की तो अच्छी खासी पे करती है सैलरी, जिसके लिए उसको टेक्निकल बंदे ही चाहिए जेई के लिए। तो टेक्निकल से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं। टोटल क्वेश्चन की बात करें तो वन फिफ्टी रहेगी। वहीं मार्क्स की बात करें तो वन फिफ्टी मार्क्स रहेगा। साथ ही अभी बात करने वाले हैं कि किस जनरल अवेयरनेस का सिलेबस क्या होने वाला है, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री का सिलेबस क्या होने वाला है, सारा कुछ इस वीडियो में जो है हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो चलिए मैं आपको बता दूं कि जनरल अवेयरनेस और फिजिक्स केमिस्ट्री की जो है वो क्या रहने वाली है। ठीक है, तो अगर जनरल अवेयरनेस की बात करें कि इसमें क्या रहने वाला है तो नॉलेज ऑफ करंट अफेयर्स रहने वाला है, इंडियन ज्योग्राफी रहने वाला है, कल्चर एंड हिस्ट्री रहने वाला है, इंक्लूडिंग फ्रीडम भी रहने वाला है, इंडियन पॉलिटी रहने वाला, इंडियन इकोनॉमी, इन्वायरमेंटल इशू, ये सारी कुछ जो है इसमें रहने वाली है जनरल अवेयरनेस में। आप देख सकते हो स्पोर्ट्स से भी रहेगा, कुछ कुछ क्वेश्चन रहेगा। वहीं general specification and technological development, physics chemistry की बात करें तो अप टू टेंथ स्टैंडर्ड रहेगा। सीबीएसई का सिलेबस जो रहता है वो सेम ही रहेगा। Basic of computer and application की बात करें तो architecture of computer, input and output device, storage device, networking, उसके बाद जो है MS Office, internet and email, website and web browser, computer virus, basic of environment and pollution की सिलेबस की बात करें तो basic of environmental environment, adverse effect of environmental pollution and control strategy, air, water and noise pollution, waste management, global warming, acid rain, ozone depletion. साथ ही इसके बाद जो है टेक्निकल की बात करें तो आप किस ब्रांच से जो है वो रिलेट करते हो, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या सिविल, जिस भी ब्रांच से हो वो आपका ब्रांच पेपर रहेगा। ठीक है, तो ये C D S E exam pattern 2023 होने वाला है। उम्मीद करता हूँ कि सिलेबस जो है वो आपको समझ में आई होगी और आगे की जैसे ही RRB JE की कोई भी अपडेट आएगी आपको तुरंत इन्फॉर्म किया जाएगा। इसके लिए आप सब्सक्राइब करके रखें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।